दोस्तों, यूएस डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस एक बहुत बड़े फैसले पर अब पॉजिटिवली सोच रहा है और वो कह रहा है कि टू ट्रिलियन डॉलर की कंपनी अल्फाबेट, जो कि google की पेरेंट कंपनी है, उसे तोड़ दिया जाए, क्योंकि यूएस जजमेंट में साफ-साफ कहा गया है google अब बहुत ज्यादा शक्तिशाली हो चुका है और ये एक illegal monopoly की तरह काम कर रहा है। दोस्तों, आप ये जान के शायद खुश होंगे कि ये जजमेंट भारत में पहले भी आ चुका था और उसी एक्शन के बाद अब सेम फैसला यूएस में भी आता दिख रहा है। आप देख सकते हैं पिछले साल का ही ये न्यूज़ है, google पर 160 मिलियन करीब का फाइन लगाया गया था इंडिया के कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा और कहा था कि ये एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म को अब्यूज कर रहा है, क्रोम प्लेटफॉर्म को अब्यूज कर रहा है और ज़रूरी है इन पे फाइन लगना चाहिए। ये 2022 की न्यूज़ है और 2023 में पिछले साल इंडियन ट्रिब्यूनल ने कहा था हाँ बिल्कुल सही फैसला है। अब दोस्तों इसी तर्ज पर यूएस में भी बात उठ चुकी है कि google को तोड़ा जाए क्योंकि ये एक illegal monopoly है। दोस्तों टू ट्रिलियन डॉलर की टेक जायंट google पर इस प्रकार का फैसला यदि ले लिया गया तो ये बहुत बड़ा एक अर्थ शेकिंग मोमेंट होगा। दोस्तों यहाँ पे जानेंगे कि आखिरकार भारत के पर्सपेक्टिव से ये इम्पैक्ट कैसे करने वाला है, ये फैसला क्या है और क्या भारत में इस प्रकार के किसी लॉज पर चर्चा हो रही है जो इस प्रकार के फ्यूचर में मार्केट डोमिनेंस को यदि कोई अब्यूज करता हो तो उस पर क्या एक्शन लिया जाए, तो उस पर भी आइए आज के वीडियो में चर्चा करते हैं। पर इससे पहले आगे बढ़े दोस्तों, Raksha Bandhan के पावन अवसर पर आज आपके लिए हम ऑफर लेकर के आए हैं जो कि आज खत्म हो जाएगा, जिसके अंतर्गत केवल तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आपको UPSC CSE का सब्सक्रिप्शन मिल रहा है। आप देख सकते हैं इसमें complete GS, CSAT test series आपको मिलेगा, सारे बैचेस के आपको एक्सेस मिलेंगे, लेक्चर्स लाइव होते हैं with power point, mains test series valuation है, डेडिकेटेड डाउट सॉल्विंग है, यदि क्लास छूट गई तो आप रिकॉर्डेड देख लीजिए। दोस्तों ये सब आपको मिल रहा है बड़े ही आकर्षक कीमत पर जब आप कोड के सी वन जीरो यूज कर रहे हैं तो मेक श्योर आप इस कोड का इस्तेमाल करें और जल्दी से जाएं जाके सब्सक्रिप्शन अवश्य लें। तो न्यूज़ में क्या है दोस्तों, यूएस जज ने ऐसा रूल किया है कि अल्फाबेट जो कि google की पेरेंट कंपनी है, उन्होंने इलीगली सर्च मार्केट को मोनोपोलाइज कर दिया है और इसी के बेसिस पे यूएस डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस अब कह रहा है कि समय आ गया है इस टू ट्रिलियन डॉलर की कंपनी को तोड़ा जाए। दोस्तों इस प्रकार का news New York Times, Bloomberg news हर जगह चल रहा है। अगर आप देखें तो बात यह हो रही है कि Android operation system में जो google का स्टेक है ये डाइवेस्ट करना होगा। सिर्फ उतना ही नहीं, Chrome web browser में भी अल्फाबेट के google के स्टेक की डाइवेस्टमेंट की आवश्यकता है। दोस्तों उनका कहना बड़ा सरल है कि google एक illegal monopoly है। इस ट्रायल में ऐसा पता चला कि google ने एप्पल जैसी कंपनीज, बड़ी-बड़ी कंपनीज को बिलियंस ऑफ डॉलर दिए हैं। इन टोटल 2021 में google ने 26 बिलियन डॉलर दिया ताकि वो google का जो क्रोम ब्राउजर है उसको यूज करें, और जो सर्च इंजन यूज हो रहा है सफारी में, अगर क्रोम ब्राउजर नहीं भी है तो अगर आप देखें तो जो सर्च इंजन है वो google ही होना चाहिए, वही डिफॉल्ट ऑप्शन हो, google का सर्च इंजन काम करे even in Safari web browser. और इसके लिए उसने बिलियंस ऑफ डॉलर्स अलग-अलग कंपनी को दिए हैं। और इस वजह से रूलिंग ने ऐसा पाया, गवर्नमेंट जजमेंट में जज ने ऐसा पाया कि इन प्रकार के डील से google ने सर्च बिजनेस को मोनोपोलाइज कर लिया है, जिसके द्वारा वो कंपटीशन सप्रेस कर रहा है। नए मार्केट प्लेयर्स उन तक, जो नए मार्केट प्लेयर्स हैं वो कंज्यूमर तक पहुंच ही नहीं पा रहे, और इसके द्वारा google पैसे बनाता है। सर्च इंजन में जब google यूज होता है तो इसी से एड के थ्रू वो पैसे भी बना रहा है। दूसरी तरफ यह भी कहा गया कि google अपने डिवाइस मैन्युफैक्चरर्स के साथ अग्रीमेंट साइन करता है। एंड्रॉयड यूज कर रहे हैं तो सैमसंग हो गया, अलग-अलग कंपनीज हो गए, उन सब के साथ उसने अग्रीमेंट साइन किया है कि आपको जीमेल, google प्ले स्टोर ये सब तो डिफॉल्ट ऐप्स देना ही होगा। और इस तरीके से भी वो पैसे बना रहा है। google प्ले स्टोर जब default search engine, default market में कोई भी ऐप के लिए इंस्टॉल करने के लिए यदि वो सेगमेंट है, प्ले स्टोर बना हुआ है, तो सभी को अपने ऐप्स प्ले स्टोर में डालने पड़ते हैं। और जब मैं कोई ऐप प्ले स्टोर में डालता हूं तो मुझे google को पैसा देना पड़ता है। तो इन सबको ध्यान में रखते हुए उन्होंने कहा कि google अपने सर्च इंजन के द्वारा, क्रोम ब्राउजर के द्वारा और google प्ले स्टोर, जीमेल के द्वारा उसने पूरा का पूरा ऑनलाइन मार्केट मोनोपोलाइज कर दिया है। और इसके बाद इसको अब स्प्लिट करना होगा, तोड़ना होगा। यदि ये हुआ तो ये यूएस की सबसे बड़ी कंपनी का, वन ऑफ the सबसे बड़ी कंपनी का फोर्स्ड ब्रेकअप होगा। और इससे पहले नाइनटीन एटीज़ में AT&T इतनी बड़ी कंपनी को तोड़ा गया था, कुछ वैसा ही प्रभाव हो सकता है। दोस्तों यहाँ पे इंडियन पर्सपेक्टिव क्या है आपको बताता हूं। देखिए भारत में ना एक ड्राफ्ट लॉ है, डिजिटल कंपटीशन बिल 2024, अब तक पास नहीं हुआ है पार्लियामेंट से। इसमें प्रोविजन है जिसके द्वारा ऐसे एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस इससे पहले वो हो उन पर एक्शन ले लिया जाए। हैवी पेनल्टीज, यहां तक कि बिलियंस ऑफ डॉलर की पेनल्टीज लगाई जाएंगी इन टेक जायंट्स पे यदि वो अपने मार्केट डोमिनेंस को एब्यूज करते हैं, नए प्लेयर्स को मार्केट में नहीं एंटर करने देते। ये प्रपोजल अगर आप देखें तो बड़ा सिमिलर है यूरोपियन यूनियन के डिजिटल मार्केट्स एक्ट के को ही मॉडल बना के इंस्पायर होके बनाया गया है। अगर आप देखें तो ईयू का डीएमए डिजिटल मार्केट्स एक्ट इस साल पूर्ण रूप से मार्केट आ चुका है, ये इफेक्ट में आ चुका है। और इसके बाद जो लार्ज टेक फर्म्स हैं, अल्फाबेट, अमेजन, एप्पल, इनको साफ साफ यूरोपियन यूनियन ने आदेश दे दिया है कि आप अपने सर्विस केवल खुद तक नहीं रख सकते, जो भी आपका सर्विस है ये ओपन करना होगा अपने राइवल्स के लिए भी। आप जो डेटा निकाल रहे हैं वो डेटा भी शेयर करना होगा, क्योंकि ये आपका डेटा नहीं है, ये कंज्यूमर का डेटा है। तो इसलिए आप मार्केट में डोमिनेंट पोजीशन ना ले पाएं, ये इसलिए ये सारी चीज़ों को ओपन करना होगा। देखिए दोस्तों, बिग टेक मार्केट को बड़ी मजबूती से पकड़ के रखा है। पिछले दशक की ही बात कर लेते हैं, जितने भी बड़े-बड़े इनोवेशन हुए हैं वो इन्हीं बिग टेक कंपनीज से आ रहा है, जिसमें फेसबुक, एप्पल, अमेजन और दूसरा आप देखें तो google वगैरह जिसमें आता है। तो ये सब बिग टेक कंपनीज ही अगर इनोवेशन कर पा रहे हैं तो इसके पीछे क्या कारण है? ऑफिशियल्स का कहना बड़ा सरल है। सबसे बड़ा कारण है कि मार्केट बैरियर इन लोगों ने बहुत बड़ा कर दिया है, ये न्यू एंट्रेंट को आने ही नहीं देते। जैसे कि मान लेते हैं ऑनलाइन मार्केट में यदि किसी कंपनी का मार्केट में सिग्निफिकेंट शेयर हो जाता है तो प्रोडक्ट्स तक पहुंचने का एकमात्र जरिया वही रहते हैं। सरलता से समझाता हूं, मान लीजिए मैं एक यूट्यूब में कंटेंट क्रिएटर हूं, तो मैं कंटेंट बनाऊंगा तो आप तक पहुंचे उसका जरिया क्या है? जरिया यही है कि मैं यूट्यूब में डालूं, क्योंकि सबसे ज़्यादा लोग वहीं पे हैं, कंज्यूमर्स वहीं पर हैं, तो ही मेरा कंटेंट कंज्यूम कर पाएंगे। वैसे ही आप सोचिए बाकी प्लेटफॉर्म्स भी हैं, लेकिन फ्री में पहुंचाना है तो सबसे डोमिनेंट वही है, उसका कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है। वैसे ही मान लीजिए मैं कोई सामान बनाता हूं, मैं सामान बेचता हूं, तो ऑनलाइन तरीके से यदि मुझे दुनिया तक पहुंचाना है तो ज़रूरी है मैं अमेजन में लिस्ट करूं अपने आप को और अमेजन से ही उसे बेच पाऊंगा। तो इस प्रकार से इन लोगों ने इस पूरे के पूरे मार्केट को डोमिनेट कर लिया है। कंज्यूमर्स क्योंकि इनके ऐप में यही आ रहा है, फोन में डिफॉल्ट ऐप बन के यही आ रहा है, तो जाहिर सी बात है मुझे मार्केट तक पहुंचना है तो मुझे इन्हीं का सहारा लेना है और कोई थर्ड प्लेयर अब एंटर नहीं कर पाता है। इसके सिवा इस दौरान ये इतना सारा डेटा जनरेट कर रहे हैं कि इनको एडिशनल एडवांटेज मिलता है। वो डेटा के द्वारा ये अपने बिजनेस को ऑप्टिमाइज कर रहे हैं और इस तरीके से ये डेटा टेक्निकली उनका नहीं है, ये डेटा मेरे आपके जैसे लोगों का है, लेकिन वो इसका सहारा उठाते हैं, इसको ऑप्टिमाइज करते हैं और अपने बिजनेस को और बेहतर बनाते हैं। लेकिन इनका जो राइवल है, जो अभी उभर रहा है, उस तक ये सारी चीजें नहीं है, तो इसलिए उनके डोमिनेंस को कोई चैलेंज नहीं कर पा रहा। इसलिए इन लोगों ने पूरा इनोवेशन पर एक स्ट्रांग होल्ड बना के रखा है। तो इसलिए जरूरी है कि मार्केट को रेगुलेट किया जाए, इस प्रकार का illegal monopoly वाले प्रैक्टिसेस भारत में ना हो पाए। तो इसके लिए जरूरी है इस प्रकार का जो बिल है डिजिटल कंपटीशन बिल ये जल्द ही एक्ट में तब्दील हो। बाकी आप क्या समझते हैं इसके बारे में कमेंट में अवश्य बताएं। दोस्तों याद रखिएगा आज आखिरी दिन है, तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको complete G S C test series का कोर्स मिल रहा है, सारे बैचेस का एक्सेस मिलेगा, क्वालिटी कोर्स है। लास्ट ईयर सत्तर से अधिक सिलेक्शन इसी प्रकार के कोर्स से आए हैं, तो वही कोर्स आपको मिल रहा है। जल्दी से जाएं, जाके एनरोल करें। लेक्चर से पावर पॉइंट मिलते हैं, मेंस टेस्ट सीरीज वैल्यूएशन है, डेडिकेटेड डाउट सॉल्विंग सेशन है, ये सब आपको मिल रहा है बड़े ही अफोर्डेबल प्राइस पर। दोस्तों इसके सिवा मेरा करंट कैटलिस्ट कोर्स है, तेईस अगस्त से स्टार्ट होने वाला है, जल्दी से जाएं, जाके एनरोल कर लें। Single stop solution current affairs के लिए आपको Prelims और मेंस दोनों के तरीके से तैयार किया जाएगा। हफ्ते में बस दो दिन आपको मुझे देना है और current affairs में आप निश्चिंत हो जाएंगे। इसके सिवा आपके लिए स्कॉलरशिप भी हम लाए हैं, नाइन्टी परसेंट तक स्कॉलरशिप और एक्साइटिंग रिवॉर्ड्स हैं। जल्दी से जाएं, जाके एनरोल कर लें। पच्चीस अगस्त को सुबह ग्यारह बजे, शाम को पाँच बजे आप एनरोल कर सकते हैं। यूज the code K C ten, जाके U C S C Unacademy civil service championship में एनरोल कर लें। पूर्ण रूप से फ्री है और अगर आप अच्छा परफॉर्म करेंगे तो स्कॉलरशिप मिलेगी, रिवॉर्ड्स भी मिलेंगे। तो ये हाथ से मौका जाने ना दे। बहुत सारे बैचेस हैं हमारे, आप देख सकते हैं। Liberty बैच इक्कीस अगस्त को स्टार्ट होगा, फ्रीडम बैच पंद्रह अगस्त स्टार्ट हो चुका है, शिखर बैच सत्रह अगस्त को स्टार्ट हुआ है। तो इन सब का आपको फायदा मिलेगा। जल्दी से जाएं, एनरोल कर लें। ऑप्शनल बैचेस भी आ चुके हैं और आपके लिए टाइम निकल रहा है, तो अगर लेना है तो आज से बेहतर कोई दिन नहीं हो सकता।